जय जोहार, नमस्कार। दैनिक Chhattisgarh चैनल देख रहे हैं आप और छत्तीसगढ़ प्रदेश की आज की समस्त प्रमुख बड़ी खबरों की शुरुआत सर्वप्रथम आज की पहली बड़ी खबर के साथ। आगामी 2 दिनों के लिए रायपुर सहित कुल 8 जिलों में लू के आसार मौसम विज्ञान विभाग ने जताए हैं। दरअसल नौतपा की समाप्ति के साथ ही प्रदेश में भीषण गर्मी शुरू हो चुकी है। मौसम विज्ञान विभाग ने चेतावनी दी है कि आने वाले 2 दिनों में रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बलौदाबाजार, जांजगीर चांपा, रायगढ़ और Mahasamund और मुंगेली में लू चल सकती है। इसी के साथ ही अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी की भी संभावना है। विभाग ने लोगों को सावधानी बरतने की सलाह दी है। नौतपा के आखिरी दिन सुबह से ही सूरज की तपिश बनी रही, जो दोपहर तक और ज्यादा होती नजर आई। इसके अलावा दोपहर की चिलचिलाती धूप लोगों को झुलसाने लगी है। उमस में भी काफी बढ़ोतरी हो गई है। वहीं रायपुर का अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस रहा, जो सामान्य से 1 डिग्री सेल्सियस ज्यादा रहा। इसके अलावा प्रदेश में सर्वाधिक गर्म रायगढ़ रहा। वहीं AWS का रायगढ़ का अधिकतम तापमान 45.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ। वहीं मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि आने वाले 4 से 5 दिन तपाने वाले ही रहने वाले हैं। इसके बाद मौसम में मिजाज बदलने वाला है। इस वर्ष विद्यार्थियों को प्रवेशोत्सव में ही किताबें मिलने वाली हैं, साथ ही यूनिफॉर्म और साइकिल का वितरण होने वाला है। दरअसल चुनावी वर्ष में विद्यार्थियों को पहली बार प्रवेशोत्सव के दिन ही सभी सरकारी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। 16 जून से स्कूल खुलेंगे और इसी दिन बच्चों को किताबें, यूनिफॉर्म और साइकिल का वितरण किया जाएगा। स्कूली शिक्षा विभाग के आदेश के मुताबिक शाला प्रवेशोत्सव 16 जून से दिन से ही निर्वाचित जनप्रतिनिधियों में मंत्री, विधायक, सांसद, शाला विकास समिति, शाला विकास और प्रबंधन समिति, साथ ही गणमान्य नागरिक और अभिभावकों की उपस्थिति में बच्चों को किताब, यूनिफॉर्म और साइकिल दी जाएगी। शिक्षा विभाग के संचालक सुनील कुमार जैन ने प्रदेश के सभी संभागीय संयुक्त संचालक, DEO और स्कूल के जिला मिशन समन्वयकों को 15 जून तक सभी तैयारी सुनिश्चित करने के लिए निर्देश भी जारी किए हैं। साथ ही जो भी विभिन्न शाला त्यागी बच्चे हैं, इनको स्कूलों में प्रवेश कराने के लिए शिक्षक अब उनको सर्च अभियान के जरिए ढूंढने वाले हैं, जिसके लिए विशेष अभियान की शुरुआत की गई है। और जो स्कूल छोड़ने वाले बच्चे हैं, इनको शिक्षा से जोड़ने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा अभियान चलाया जा रहा है। कबीर जयंती पर आज शुष्क दिवस रहेगा और शराब की दुकानें इन शुष्क दिवस पर बंद रहेंगी। आबकारी विभाग ने जो है इसके लिए आदेश जारी कर दिया है। दरअसल कबीर जयंती के अवसर पर शुष्क दिवस घोषित किया गया है, जिसकी वजह से प्रदेश में शराब की दुकानें बंद कर दी जाएंगी। आबकारी विभाग के आदेश के अनुसार छत्तीसगढ़ में आज शराब की बिक्री नहीं होगी और अगर किसी ने इस आदेश का पालन नहीं किया तो उस पर सख्त कार्यवाही करने की बात कही गई है। शराब दुकान हो या फिर होटल या क्लब या मदिरा बेचने की मंजूरी नहीं मिलेगी। मदिरा के व्यक्तिगत और गैर लाइसेंस परिसरों में मदिरा बेचने पर रोक लगा दी गई है। आबकारी विभाग के उड़नदस्ता टीमों ने शुष्क दिवस के अवसर पर अवैध रूप से मदिरा बेचने वालों पर कार्यवाही करने के निर्देश अधिकारियों को दिए हैं।
छत्तीसगढ़ व्यापम ने एक फैसला लिया है जिसके अंतर्गत अब फॉर्म भरने के लिए दस्तावेज अपलोड करने होंगे। दरअसल छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल की भर्ती, प्रवेश और पात्रता परीक्षा के लिए आधार कार्ड अब जरूरी होगा। परीक्षा के लिए आवेदन करते हुए अभ्यर्थियों को इसकी जानकारी अब पहले से ही देनी होगी। हालांकि विशेष परिस्थिति के कारण जिनके पास आधार कार्ड नहीं है उन्हें अन्य दस्तावेज अनिवार्य रूप से देना होगा। कौशल विकास, तकनीकी शिक्षा एवं रोजगार विभाग ने इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। दरअसल व्यापम की परीक्षा में शामिल होने के लिए मूल निवासियों को परीक्षा शुल्क में कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ता और इस वजह से कई अभ्यर्थी 2 से 3 बार परीक्षा के लिए आवेदन कर देते हैं। इसकी वजह से व्यापम को अतिरिक्त राशि खर्च करनी पड़ती है और आधार कार्ड के उपयोग से एक व्यक्ति केवल एक ही परीक्षा के लिए एक बार आवेदन कर पाएगा। 26 करोड़ की लागत से बना एक नया पिकनिक स्पॉट जिसका मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उद्घाटन किया। टॉय ट्रेन में बैठ करके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल घूमते नजर आए। म्यूजिकल फाउंटेन शो भी आयोजित हुआ। फ्लावर बेड और सस्पेंशन ब्रिज जैसी सुविधाएं इनमें मिलने वाली है। दुर्ग के कुम्हारी में स्थित बड़े तरिया में पिकनिक स्पॉट बनकर तैयार हो चुका है। 26 करोड़ की लागत से तैयार हुए इस पिकनिक स्पॉट में म्यूजिकल फाउंटेन शो, साथ ही फूड स्टॉल, टॉय ट्रेन, इसके अलावा green walking tunnel, flower bed arch और सस्पेंशन ब्रिज जैसी अनेक सुविधाएं दी गई हैं। यहां टॉय ट्रेन को वंदे भारत मॉडल पर बनाया गया है। वहीं बीते दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इसका उद्घाटन किया। उन्होंने टॉय ट्रेन में बैठकर सफर का आनंद भी लिया। बड़े तरिया लगभग 18 एकड़ में फैला हुआ है। भूपेश बघेल ने कुम्हारी के लोगों को 174 करोड़ 45 लाख रुपए के विकास कार्यों की सौगात भी दी। इनमें 45 करोड़ 44 लाख के विकास कार्यों का लोकार्पण और 129 करोड़ के कार्यों का भूमि पूजन भी शामिल है। अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग की डेडलाइन अब 31 जुलाई तक बढ़ा दी गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का पत्र जारी हुआ है जिसमें कहा गया है कि 3 साल से एक ही जगह पोस्टेड अफसरों को हटाया जाएगा। दरअसल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर छत्तीसगढ़ समेत 5 राज्यों के मुख्य सचिवों को अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग के लिए कहा है। इसमें छत्तीसगढ़, मिजोरम, राजस्थान, मध्य प्रदेश और तेलंगाना के मुख्य सचिवों को पत्र भेजा गया है, जिसमें राज्य में 3 साल या उससे ज़्यादा के समय तक एक ही जगह में पोस्टेड अधिकारियों का ट्रांसफ़र करने को कहा गया है। इसके लिए 31 जुलाई तक के लिए डेडलाइन रखी गई है। जानकारी इलेक्शन कमीशन को भेजने के निर्देश दे दिए गए हैं। विशेष तौर पर फील्ड से जुड़े अफसरों के ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की बात कही गई है, जिसमें कलेक्टर, अपर कलेक्टर, SDM, साथ ही ADM, returning officer, assistant returning officer, tehsildar, block development officer समेत कई अधिकारी वही निगम नियम के पुलिस विभाग के लिए भी लागू होंगे। आईजी, डीआईजी, एसपी और additional SP, DSP, sub inspector और इंस्पेक्टर के अलावा भी अधिकारियों को शामिल किया गया है। और 3 जनवरी तक सरकार का गठन यहां पर होने वाला है। राज्य में सरकार के गठन की भी date election commission of India ने जारी की है, यानी इस दिन तक हर हाल में राज्यों में चुनाव होकर सरकार का गठन करना जरूरी होगा।
हाथियों को खदेड़ने के लिए खेतों में आग लगाने को मजबूर होते ग्रामीण नजर आ रहे हैं। ये मामला केंदई रेंज का है, जहां 33 हाथियों का झुंड इन दिनों हमला बरपाया हुआ है। फसलों और घरों को काफ़ी ज़्यादा इन हाथियों के द्वारा नुकसान पहुंचाया जा रहा है। मामला कोरबा के कटघोरा वन मंडल में हाथियों के उत्पात से जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से उत्पात से ग्रामीण परेशान होते नजर आ रहे हैं और इतने परेशान हो गए हैं कि उन्हें खदेड़ने के लिए अब ग्रामीण अपने खेतों में आग लगाने को मजबूर हो गए हैं। दरअसल बीते दिन केंदई रेंज के पचरा गांव में रहने वाले ग्रामीणों ने अपने खेत में मौजूद पलारी में आग लगा दी ताकि हाथियों का दल उनके घर तक ना पहुंच सके। जानकारी के मुताबिक कटघोरा वन मंडल के केंदई रेंज में 33 हाथियों का झुंड विचरण कर रहा है, जिसे रोकने के लिए वन अमला नाकाम साबित हुआ है। वन विभाग केवल अलर्ट जारी करके खानापूर्ति करता रहता है। किसानों ने केंदई रेंज के गांवों में फसलों को बर्बाद कर दिया है और ऐसे में जो है बात करें तो जिसकी वजह से किसान खेतों में रखे पलारी को आग लगा रहे हैं ताकि किसान इधर जो हाथी है वो यहाँ पर किसान के घर तक ना पहुँच पाए। पचरा गांव में भी किसानों ने पलारी में आग लगा दी है, जिससे झूठ कर जलती इनकी पलारी नजर आ रही है। महिला पहलवानों को न्याय दिलाने के लिए कैंडल मार्च निकाला गया। बीजेपी नेता बृजभूषण की गिरफ्तारी की मांग की गई। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बिलासपुर में प्रदर्शन किया। महिला पहलवानों को न्याय दिलाने और भाजपा नेता बृजभूषण सिंह की गिरफ्तारी की मांग को लेकर के बिलासपुर में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी कर प्रदर्शन किया और इस दौरान इन्होंने कैंडल मार्च निकालकर विरोध जताया। वहीं महिला कांग्रेस ने भी महिला पहलवानों पर बर्बरता के विरोध में आंदोलन करने का ऐलान किया। आम आदमी पार्टी की प्रदेश सचिव व एडवोकेट प्रियंका शुक्ला ने कहा कि जैसा कि हम देख रहे हैं कि हमारे देश के खिलाड़ी जो कि हमारा गौरव हैं, उन्हें न्याय और अपने हक की लड़ाई के लिए लड़नी पड़ रही है। उनके आंदोलन को कुचलने का प्रयास किया जा रहा है और आरोपी भाजपा नेता बृजभूषण सिंह की गिरफ्तारी भी नहीं कर उसे संरक्षण दिया जा रहा है। फिलहाल ये सभी बातें इस आंदोलन में की गई। बिलासपुर रेलवे जोन से खबर, जहां 55 प्रमुख स्टेशनों में 88 कार्ड आधारित ATVM की सुविधा लगा दी गई है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी सुविधा है। दरअसल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे सफर के दौरान अपने यात्रियों की हर छोटी जरूरत और परेशानी का बड़ी बारीकी से ध्यान रखने के लिए कदम उठा रही है। इसी तारतम्य में रेलवे स्टेशनों पर नई ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगा दी गई है। इससे रोजाना यात्रा करने वाले यात्रियों को काफ़ी फायदा होगा। इन मशीनों से उन्हें जल्दी टिकट मिलेगा और जिससे अब स्टेशनों पर लगने वाली टिकट की लाइनों का झंझट भी खत्म हो जाएगा। दरअसल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के 55 प्रमुख स्टेशनों पर 88 कार्ड आधारित ATVM स्थापित किए गए हैं। इसमें बिलासपुर मंडल के 19 स्टेशनों पर 38 ATVM, Raipur मंडल के 13 स्टेशनों पर 19 ATVM, जबकि नागपुर मंडल के 23 स्टेशनों पर 30 ATVM machine की व्यवस्था की गई है।
अरपा का रिवाइवल प्लान बनाया गया है, जिसके अनुसार अरपा को गटर मुक्त करने के लिए 207 करोड़ रुपए का प्लान जो है मंजूर हुआ है। उद्गम की जमीन को खरीदने की तैयारी भी अब सरकार कर रही है। दरअसल जिले की जीवन रेखा अरपा नदी को जीवंत बनाने के लिए उद्गम के संरक्षण और शहर में उसे गटर मुक्त कराने के लिए पेश की गई जनहित याचिका पर हाई कोर्ट ने एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी। कमेटी ने अरपा रिवाइवल प्लान प्रस्तुत कर दिया है। इसमें बताया गया है कि अरपा को पुनर्जीवित करने के लिए 20 योजनाएं बनाई गई हैं, जिनके पूरा होने में अरपा में साल भर पानी रहेगा। वहीं अरपा के उद्गम स्थल पर जल कुंड के निर्माण सहित 45 स्थानों पर सहायक नदी नालों पर जलाशय, वहीं एनीकट का निर्माण जून 2024 मार्च 2025 तक पूरा होने की जानकारी दी गई है। इसके अतिरिक्त अरपा भैंसाजार बैराज, शिवघाट बैराज, पचरी घाट बैराज के निर्माण की संभावित तिथि जून 2023 बताई गई है। शहर में अरपा को गटर से मुक्त करने के लिए शिवघाट के पचरी घाट तक स्मार्ट सिटी लिमिटेड और नगर निगम की ओर से काम चल रहा है। इधर पचरी घाट से दो मुहानी तक अरपा के बड़े हिस्से को गटर मुक्त करने के लिए 207 करोड़ की योजना बनाई गई है। और अब खबर आ रही है कुनकुरी नगर पंचायत से, जहां पहला ऐसा नगर पंचायत बन चुका है कुनकुरी, जहां ऑनलाइन टैक्स का भुगतान शुरू हो चुका है। प्रदेश में ऑनलाइन करों के भुगतान वाली ये नगर पंचायत पहली नगर पंचायत है और जहां घर बैठे लोग अपना टैक्स जमा कर सकते हैं। जशपुर जिले की कुनकुरी नगर पंचायत ऑनलाइन कर भुगतान प्रणाली शुरू करने के लिए पहली प्रदेश की नगर पंचायत बन चुकी है। विधायक यूडी मिंज ने इनका शुभारंभ किया और अब कुनकुरी के लोग घर बैठे ही टैक्स का ऑनलाइन भुगतान कर सकते हैं। ऑनलाइन टैक्स भुगतान करने वाले प्रथम उपभोक्ता विष्णु सोनी बने। नगर पंचायत कुनकुरी में बीते दिन करों का ऑनलाइन भुगतान प्रणाली सुविधा से संबंधित व्यवस्था का शुभारंभ संसदीय सचिव और विधायक यूडी मिंज के मुख्य आतिथ्य में किया गया। राष्ट्रीय रामायण महोत्सव में भजन गायकों ने समा बांधा, जहां पर हंसराज रघुवंशी और लखबीर सिंह के गानों पर लोग झूमते नजर आए। तो वहीं यहां पर छत्तीसगढ़ सरकार के लिए कुमार विश्वास ने भी अपने चंद बोल बोले। दरअसल बात करें तो रायगढ़ जिले के रामलीला मैदान में आयोजित 3 दिवसीय राष्ट्रीय रामायण महोत्सव के दूसरे दिन जाने माने भजन गायक हंसराज रघुवंशी और लखबीर सिंह ने समा बांधा और साथ ही उन्होंने एक से बढ़कर एक भजन प्रस्तुत किया, जिस पर लोग झूमते नजर आए। पूरा कार्यक्रम स्थल जो है प्रभु श्री राम के नारों से गूंजायमान होता रहा। इसके अलावा भजन गायक हंसराज रघुवंशी और लखबीर सिंह के सुनने के लिए बीते दिन भारी संख्या में लोग आए हुए थे। लोग गायकों को अपने भजनों से माहौल भक्तिमय करते देखा जा सकता था। कार्यक्रम स्थल पर जय श्री राम के नारे से जयकारा लगता रहा। भजन गायक लखबीर सिंह ने लोगों से कहा कि प्रभु श्री राम सबको साथ लेकर चले और आप भी मेरा साथ दे और प्रभु श्री राम का नाम ले। इसके अलावा बात करें तो रायगढ़ जिले पर चल रहे रामायण महोत्सव में प्रस्तुति देने के लिए कवि कुमार विश्वास भी पहुंचे हैं और कार्यक्रम से जाने से पहले उन्होंने मीडिया से कहा कि जो श्री राम पूरे विश्व को मार्ग दिखाते हैं, उन्हें छत्तीसगढ़ की एक वनवासी माता सबरी ने मार्ग दिखाया था।
Bilaspur में सिविल लाइन थानों में भीड़ घुस गई। गुंडागर्दी के विरोध में सतनाम सेना का हंगामा हुआ। युवक की सरेराह पिटाई का ये मामला जुड़ा हुआ है। दरअसल छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में दिन दहाड़े यूथ कांग्रेस के नेता की बेरहमी से पिटाई पर अब पुलिस के खिलाफ आक्रोश भड़क चुका है। हमलावर यूथ कांग्रेस के नेताओं के खिलाफ केस दर्ज नहीं करने पर नाराज सतनामी समाज के लोगों ने जो है बीते दिन शाम को सिविल लाइन थाने में घुस गए और थाने का घेराव कर जमकर हंगामा मचाया। विरोध प्रदर्शन करते हुए ये लोग FIR करने की मांग पर धरने पर बैठ गए। वहीं मसूरी विधानसभा के अध्यक्ष नीतेश सिंह व साथियों ने मसूरी के उपाध्यक्ष विश्वजीत अनंत पर लाठी डंडे, रॉड और हॉकी स्टिक से हमला करके दौड़ा दौड़ा कर मारा था। घायल युवा कांग्रेस के नेता अभी भी अपोलो अस्पताल में भर्ती हैं और ऐसे में दूसरी तरफ पुलिस ने अब तक इस मामले में केस दर्ज नहीं किया है, जिसको लेकर के यहाँ पर यह पूरा बवाल होता नजर आ रहा है। बस्तर से कांग्रेस ने चुनावी हुंकार भर दी है और पूरे राज्य में 3 चरणों में जनसंपर्क अभियान चलाया जाएगा, जहां एमएलए, सांसद और प्रदेश सह प्रभारी एक साथ एक एक विधानसभा का दौरा करने वाले हैं। दरअसल छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने बस्तर और अपना चुनावी शंखनाद बस्तर से आगाज कर दिया है। बस्तर में कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन करके कांग्रेस ने 3 चरणों में जनसंपर्क अभियान बनाने की प्लानिंग बनाई है। विधानसभा, ब्लॉक और फिर बूथ स्तर पर पार्टी कार्यक्रम का जो है पार्टी में कार्यक्रम किया जाएगा। दरअसल छत्तीसगढ़ सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने और बीते दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और छत्तीसगढ़ के कांग्रेस प्रभारी कुमारी शैलजा समेत सरकार में मंत्री और बस्तर के सभी विधायकों की उपस्थिति में कार्यकर्ता सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें चुनावी रणनीतियां बनाई गई और इसकी शुरुआत बस्तर से होगी, जिस पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और कुमारी शैलजा ने कार्यकर्ताओं से कहा कि प्रदेश के पांचों संभाग में कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा और शुरुआत बस्तर से कर दी गई है। अंतिम बड़ी खबर, जहां यूथ कांग्रेसियों को सीएम भूपेश बघेल ने नसीहत दी है। बोले एक नेता के पीछे चलने से बात नहीं बनेगी, पार्टी के लिए काम करिए, अगली बार सब पूछूंगा। दरअसल छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में बीते दिन यूथ कांग्रेस की महत्वपूर्ण बैठक हुई और ये बैठक में प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में आयोजित हुई। बैठक में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, कुमारी शैलजा और प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम, साथ ही युवा कांग्रेस के अध्यक्ष आकाश शर्मा मौजूद रहे। बैठक के दौरान यूथ कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सीएम भूपेश बघेल ने बड़ी नसीहत दी। उन्होंने कहा कि आप भूपेश बघेल या मोहन मरकाम के लिए नहीं बल्कि पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। किसी एक नेता के पीछे चलने की बात नहीं बनेगी, इसीलिए केवल पार्टी के लिए काम करें, इतिहास और योजनाओं के बारे में ठीक से जानकारी लें। खैर दोस्तों, अब खबरों का सिलसिला बस यही तक का था। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि प्रतिदिन की महत्वपूर्ण खबरें छत्तीसगढ़ समाचार बिना किसी रुकावट रोजाना हम आप तक पहुंचा सके। तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।